यह 10 band का equalizer है यह जो यह circuit आप देख रहे हैं यह 10 band का equalizer है यह 324 नंबर की IC से यह तिनों जो है design किये गए है यह तिनों IC जो है इस equalizer के लिए design किये गए है जिसमें से एक AB 324 है, AB 324 है, AB 324 है यहाँ पर नंबर आप देख सकते हैं यहाँ पर LM 324 लगता है जिसे कि यहाँ पर दिख रहा है आपको के A324 के यह भी जो है एक कोरिया की IC है यह यहाँ पर यूज होते हैं और IC आप कोई भी लगा सकते हैं लोकल लगाएंगे उसका अलग रिस्पांस मिलेगा वर इतनल लगाएंगे उसका अलग रिस्पांस मिलेगा क्योंकि कि आप जो शवाल फर्करन सी का यानी आडियो फिर्करन सी आप देखिए मैंने वहां बताया था आपको की यह टैन बैंड को तीन में कैसे बनाएंगे है और तीन बेंटे लिए यहां पे बता देने आपको एक हुरIs एक है ट्रेपल निया जो होता है कि अऱ डेसे करना है कि इस सर्कीट में देखें के मैंने कंटॉल को जोड़ा है साधिस नियां को कंफू terrace हो और लेकिन फिर भी थोड़ा सा आपको दिखाते हैं कि जैसे पहले देख लें हम पर ट्राइग्राम बनाते हैं आपको ये दो wire निकले हैं यहाँ पर देखेए ये दोनों wireMich एक control के जिसे एक दो तीन यानि इसमें जो OW-pen होते हैं यह में control में एक टीसी थे तो इसमें देखे UP 3 पिने निकले होते हैं जिस पर हम, वायर को जोइन्ट करते हैं 1-2-1-3 जीसे वीलैंट होता है तो वहां पर Ground होता है बीच में IDρω गफिलत ऑफिछ इन किया जाता है फिर यहां से Output दे जाता है तो यह सेम यहां पर यह बीच वाने से जो है यहां पर कौन वायर जोड़ना और इस साइड इस साइड यानि जैसे दुनू वार देखे आया है दुनुख कौर्नर पर आये हैं यानि एक नबर पर और इसे जुड़एक। मैंने स्कॉइल को सौरीस्वार को मैंने कलर अलग रखा है कि दिखी इसे सर्किट से समih लें यहां पर जैसे देखें यह यह लिए यहां पर लिखा लुड़ से 2934 का इक्वेलेंट है इस पे मैंड को अलग न करिएगा कि यह हो सकता है कि अलग हो ऐसा नहीं है तो देखिये यहां पर जो एक इस साइड में जिसे दिखेए यह है इधार तो यह इस साइड का हो गया ठेक अब यहां पर देखें जिसे 10 मेंड बना हुआ है तो दो साइड में है दिखा दें आपको ऐसे इस साइड में और एक इस साइड में connection है जो कि control के जो connection होगे एक इस side में और एक side में जब उपर से slide वाला लगता है यहां पे तो यहां पे 10 band slide control यूज किये जाते हैं जो कि यहां पे देखेंगे इस तरीके से होता है लेकिन अब इन सब को cancel करके यहां पे एक control लगाना है यह इस type का ठीक आप इसे डिवल भी लगा सकते हैं इसे आप सिंगल भी लगा सकते हैं लेकिन जैसे आपको जिस cabinet में लगाना हो अलग-अलग भी लगा सकते हैं और इसे balance control इसके value के बना सकते हैं वह जिस अपने जिससे design करना हो लेकिन यहां पर मैंने जो आपको बताना है मुझे वह है इसके connection के बारे में आप connection के बारे में समझ लें कि जैसे यहां पर देखें एक maximum और minimum जो कि इस side से और इस side से ठीक यहां पर देखें यहां पर जो यूज किया कई control है वो 10य category है लेकिन आपको यहां पर 100 के यूज करना है और जैसके हैं पर लिखा हुआ हंडेट हर्ट्स और यह थूआ 10 किलो हर्ट्स अब यह जो hundred हर्ट्स है और यह किलो हर्ट्स है इसके frequency देखें यह हुआ इसके जो है लो और हई फिर्क्वेंसी ठीक और बीच वाली फिर्क्वेंसी जितनी है उसे हम एक साथ जोड़ेंगे कैसे चले दिखाते हैं आपको पहले इस जगा समझने की कोशिस करें यह पिन नंबर एक है आईसी का यह लिएम 324 पिन नंबर दो है पिन नंबर तीन है अब यह पिन नंबर एक जो है इसका आउटपुट है जो किश कैपिस्टर से यहां पे आ रहा लिखा हुआ है ठीक अब यहां पर पिन नंबर दो डारेक्ट जॉइंट से यहां पे गया है अब यह हो गया हमारा maximum ठीक अब दूसरा यहाँ पे आता है सरी maximum नहीं minimum हुआ यह हुआ इसका minimum अब यह आता है maximum वाली point यहाँ से ऐसे होते हुए pin number 3 पे आएगा यह देखिए pin number 3 यहनी 1, 2, 3 pin number 3 से connect हुआ है यह दोनों control के एक और तीन number पे जुड़ेंगे बीच वाले पे नहीं जुड़ेंगे यह दोनों का connection जो यह दोनों है दोनों का connection जितने भी control होंगे सब के जैसे यहाँ पर देखिए common की रूप में last में और start में यानी end और start में यह दोनों जुड़ेंगे वहीं पर maximum और minimum का का काम करेंगे यानी जब control आप maximum की तरफ ले जाएंगे तो हमारा पिछ होगा जो बढ़ेगा या drum होगा बढ़ेगा और minimum की तरफ ले जाएंगे तो वहाँ पर औकल का आवाज दबेगा travel भी कम होगा base भी कम होगे तो यह इस control का system जो है काम करने का हुआ अब चलते हैं हम इसके control कैसे डिजाइन करेंगे कि जो की तीन बैंड पर हो तो एक तो यह बात समझ वाए गई कि जो की किनारे वाले connection यानि side वाले connection को जो end और start यानि जो end और start है उसे बहुत ध्यान से आप समझ ले दो नमबर और तीन नमबर और दूसरी बात तीन icu किये गए हैं अब यहां पर आपको तीन पहचान बता दिये यह दो नमबर और तीन नमबर और इसका output अब इससे आप इसके connection को trace out कर सकते यह आपका tension खतम हुआ क्योंकि यह main point है अब बसते हैं यहां पर एक दो तीन चार पांच ठीक अब यह फाइफ फाइफ जब control होंगे तो क्या होगा 10 बैंड बनेंगे हमारे अब यह जो पांच हो है यह बीच में जाएंगे दो किनारे और पांच बीच में अब यह हमारा 10 बैंड कंट्रोल स्टार्ट हो गया मतलब रेडी हो गया अब इसे हम तीन कैसे बनाएंगे चलिए दिखाते हैं आपको यहां पर देखेंगे यह जो कंट्रोल यूज किया गया है यह दिखिए सैटालिस के कि यहां पर हंड़ेट के मेरे पास था नहीं इसलिए यह हंड़ेट के ठीक अब यहां पर जब आपको इतना मालू हो जाता है तो आपको जो इस पर परियोग करना है आप उसे इसके रिस्पॉंस को या इसके इफेक्ट क्या बढ़ते हैं उसे आप देख सकते हैं यह जिसे डाउट हो कि 10 के और इसके हंड़ेट के बीच में क्य का डिफेरेंस होते हैं तो आप इसके कंट्रोल को चेंज करके देख सकते हैं कि इससे क्या इफेक्ट होता है उससे क्या इफेक्ट होता है क्योंकि आप जो महसूस करेंगे तो उसका एक अलग रिस्पॉंस होगा मैं जो बताऊंगा एक अलग रिस्पॉंस होगा उससे आप शरुप यूज कर सकते हैं लेकिन उसके काम को महसूस नहीं कर सकते कि इस कंट्रोल से क्या होता है लेकिन जब आप इसे करेंगे अंतर करेंगे तो आपको जो महसूस होगा वालग होगा वह आपका सेलफ एक्सपिरियन्स होगा ठीक अब देखे यहाँ पर मैं बना रहा था लेकिन फ्राट डिफिरेंस हो गया फिर यहाँ बनाने की कोशिश क्या लेकिन यह भी सही नहीं बना तो मैं यहाँ पर देखे कुछ अलग टाइप से बनाया हूँ जो कि यह ज़्यादा इजी आपको समझ में आएगा देखे जो 7.1 एक दो तीन चार पांँछे साथ अब यहां पर देखें एक दो तीन चार पांँछे साथ अभी सात पॉइंट पे जहां से वायर जुड़ते हैं जिसमें से देखें जो हम मैंने बताया था मिनमम यानि यहां जो पिन नमबर दो पर यह connect हो रहा है यह down side में जुड़ जाएगा यह हमारा tone control है यह और दूसरा यहां पर जो उपर side में यह maximum है जो कि नमबर तीन से जुड़ेगा आई सी के यह दो किलेर होगे बसता अब यहां पर पांच अब यहां पर एक दो तीन चार पांच अब यहां पर हम क्या करेंगे इसको इससे जॉइंट कर देंगे फिर इसको इससे जॉइंट कर देंगे ठीक अभी हमारा जो रेडी हुआ यानि एक दो तीन यह त्री बैंड हो गए अब थिरी बैंड में आपको क्या है कि इसकी एक साथ जो रिस्वांस मिलेगी वो मीट वाली वो आपको ओकल यानि जो गले की आवाज है वो आप एकदम डीपली डाउन कर लेंगे यहां से और जितना आपको जरूरत होगा उतना बढ़ा लेंगे यानि मिनमम और मैग्जमम ओकल को कर सकते हैं आप यहां पर बास जो है यानि जो बेस सब्सक्राइब हो उसके बाद लास्ट में आता है ट्रेवल हाई फिर्कुंसी हाई पिच जितना आप चाहें उसे कम या ज्यादा कर सकते हैं अब यहां पर देखें जो की एल्यम 324 से पिन नमबर एक आउटपुट है जैसा कि आपको सर्कुट में बताये हैं तो इसी तरीक कूम थphon था समैं लगता तो यहां पर देखें अगर यह समझ में आ गया हो तो ठीक है अगर नहीं समझ में आया हो तो आप कमेंट करेंगे तो इसे हम वाइड़ और बोर्ट पे और भी क्लियर कर देंगे और आपको इसकी रिो readily सुना कर दिखा देंगे तो थैक्यों दॉस् अब इसे और एक पार देख सकते हैं जो हमारा ब्लू कलर का वायर है यानि जो नीले कलर का वायर है इदे के दूनों साइड में जुड़े हैं जो बीच में है वो एलो कलर का है अब एलो कलर और ब्लू कलर दोनों को मैं यहाँ पर अलग कर दिया हूँ जो बीच वाले पॉइंट पर जुड़ेंगे वो यहाँ पर देखें तीन कंट्रोल है यानि 3 control में यह 3 वार जाएंगे जो कि यह yellow color के होंगे और 2 color में जो यह है यह हमारा blue color का यह दोनों हमारा side में जूड़ेंगे control में यानि यह जो tone control है TC control यह दोनों side में जो हमारा blue blue जूड़े हैं और बीच में yellow ठीक और यहाँ पर जो direct मैंने किया है उसे भी आप देख सकते हैं यहाँ पर यह दोनों blue color अलग हो गए और यह जो हमारा यहाँ पर यह अलग है और यह अलग है यह हमारा travel का जिसे है तो यहाँ पर देखेंगे सबसे जो pf के value हैं उसे यहाँ पर दिखा दें आपको 200 जो high pitch generate करेगा यानि value जितनी कम रखी जाएगी इस pf की इस capacitor की उतनी frequency high होगी और यहाँ पर देखें जितनी इसकी value high रखेंगे उतनी low frequency होगी जो कि drum की होती है जो यहाँ पर yellow color का start point है यहाँ पर आएंगे तो इस जगे पर आएं तो इस जगे पर देखें यहाँ से जगे इस जगे यह 37 के यूज क्या रहा है और यहाँ पर देखा रहें आपको 224 अब यह यहाँ पर देखेंगे यह जो है उसके साथ में जो बीच वाले साथ में जुड़ा है ड्रम जो इसका बास है यहाँ पर उसी के साथ साथ में इसके बास भी इंक्रीज और डिस्क्रीज होंगे यानि मिनमम और मैजमम का का काम करेंगे यहाँ पर दिखा दें आपको यह आप फिलिप्स के कैपी सीटर भी उज़ कर सकते है यहाँ पर देखें यहाँ जैसे मैंने यहां जो डिजाइन किया है यह जो मारा स्टार्टिंग जो बेस का काम करेगा यहाँ पर देखें इसे आप फिलिप्स के उष कर सकते हैं जैसा कि आपको मालूओन चाहे हैं फिलिप्स का जो आइडियों में सबसे बेटर रिस्पांस रहा है यानि जो फिलिप्स के कैपिस्टर होते हैं तो यहां पर जो आप इस बहुत सारे आपको फिल्टरे मिल जाएंगे यह बहुत सारे कलर टीवी के बोड में new जोते हैं पुराने बोड से आप से निकाल ग़ल से आपक दामांद हो गा है तो इस सारे तो यह सबके response भूए उसी के recording देते हैं तो आप इसके response को जıtना चाहिए उतना better कर सकते हैं डेजाइन चेंज्ग करके और डेजाइन में क्या है आप को resistance के value नहीं change करने ही क्यों यहاں पर input output match कराने के लिए यहां पर रflanस के value को घटा बढ़ा सकते हैं क्योंकि जिस से match कराना हो वहां पर वह भी आपको यहां पर भी बहुत भिसेश ध्यान देने होंगे क्यों कि matching के अमसार अगर signature के बैलु आप बढ़ा देंगे तो वहां पर frequency drop हो जाती है, full response नहीं मिल पाते हैं, उसके हम एक section में बताएंगे, यानि एक topic अलग होगी, जहां से हम इसके matching कराते हैं, तो matching के लिए क्या क्या करना पड़ता है, और आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं ने वीडियो में, जो आपको जरूरी ह या और कुछ समझना चाहते हूं, तो उसके बारे में आप comment करें, मैं कोशिस करूंगा उसके better response को आपको whiteboard पे display करके दिखाएं, तो thank you दोस्तों, और देखते रहे हैं, जैसा कि इस वीडियो में आप सीख के होंगे, कि ये जो हमारे point बने हुए हैं, 7 point, जहां से हमारा ये 5 band बनता है, तो यहां पे मैंने 3 control को एक साथ जोड़के और ये mid frequency को बनाया है, तो अब क्या होगा, आप इसके control को घटा बढ़ा कर देख लें, और दूसरी बात इसमें आप modify करके और भी काम कर सकते हैं, जैसे ये control अलग अलग चीजों के लिए बने हैं, अब जब मैंने यहां पे 3 use किया है, अब आप इसके इसको भी difference करके दो ही connect करके देख सकते हैं, या दो ये connect करके देख सकते हैं, ये cancel करके देख सकते हैं, और जो चाहें जो response आप modify करके आप भी ले सकते हैं, आप भी बना सकते हैं, अब उस समय मैं जो design किया था, उस समय की बात थी, इस स बेटर करने के लिए हो सकता है कि थोड़ा सा मोडिफाई करना पड़े क्योंकि यह लिए हम 304 में थोड़ा सा नौइस होता है इसे ग्राउंड यहीं शील्ड वायर की जरूरत पड़ती है जिसा कि यहां पर देखें जितना अच्छा शील्ड वायर लगाएंगे लीकेज नही यह हुआ कि आप इसमें अंतर करके और बेटर रिस्पांस ले सकते हैं यानि आपको बहुत अधिक बहुत चाहिए तो दूसरा हमारा जो हाई कैपिश्टी का स्वरी हाई वैलू का जो हमारा पी एफ है वो यहां से कैंसल कर दें यह इसके कंट्रोल अलग ले ले या तो इस इसको दोनों को मिला कर देख लें और यह दोनों रहने दें जिस पर आपको बेटर रिस्पांस मिले क्योंकि उस समय की म्यूजिक और आज की म्यूजिक में थोड़ा से डिफरेंस है और उसे बहुत बूस्ट और दमदार बनाने के लिए आप इसको मोडिफाई करके देख स रिटर रिस्पांस कौन देता है तो ऐसे ऐसे करते हुए मैं आगे बढ़ूंगा और यह वीडियो आपको अच्छे लगी हो तो जरूर कमेंट करके बताएं और जितना हो आपको यह अधिक से अधिक शेयर करने का प्रयास करें कि और भी लोगों को यह काम आए तो थैंकू द